अगर विकास दुबे को भागना ही था, एसटीएफ से मुकाबला करना ही था, जैसे कि आज हुआ है और बताया जा रहा है, तो ये काम तो वो Ujjain में भी कर सकता था। वहां उसके पास पूरा मौका था, किसी को जानकारी नहीं थी कि वो महाकाल मंदिर में आराम से दर्शन कर रहा है, पर्ची कटवा रहा है, बाहर निकल रहा है, खड़ा हो रहा है।
देखिए, अब ये तो कई सारे सवाल हैं और क्योंकि इस पूरे घटना के बाद अब सवाल तो कई तरीके के उठ भी रहे हैं, जिसका जवाब जो है वो पुलिस विभाग ही बेहतर तरीके से दे पाएगा। जब हम बात करते हैं Ujjain की, जहां पे विकास दुबे पकड़ा गया था कल महाकाल मंदिर परिसर में, तब से लेके अब तक आपको बता दें कि कई सारी चीज़ें घटित हुई, लेकिन Ujjain के सभी आला पुलिस अधिकारी जो है पता नहीं क्यों उन्होंने मीडिया से लगातार कन्नी काटी हुई है। कल शाम को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़रूर वो करते हैं, जो Ujjain के एसपी, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़रूर की, लेकिन उस पर भी सभी सवालों का उन्होंने सीधा सीधा जवाब नहीं दिया। हम जब बात करते हैं Ujjain से जो उसका सफ़र शुरू हुआ था Kanpur के लिए, तो Ujjain से तकरीबन सात से साढ़े सात बजे के बीच विकास दुबे को लेकर के टीम, जिसमें यूपी एसटीएफ के भी लोग थे और उनसे ज़्यादा संख्या में मध्य प्रदेश पुलिस के जवान थे, क्योंकि उन्हें यूपी पुलिस को हैंडओवर करना था यूपी की सीमा के पास जाकर के विकास दुबे को। वो चार गाड़ियों में निकलते हैं। शाहजहांपुर के पास जो टोल पड़ता है नेशनल हाईवे नंबर तीन पे, वहाँ हमारी टीम जो है उनको चेस करती है। दूर से ही हमने उनकी तस्वीरें जो है अपने कैमरे में कैद की। हमने कहीं पर भी जो पुलिस की टीम है उसको उनकी उनको ड्यूटी करने से नहीं रोका। हमने कहीं पर भी ना उनके कैमरे, उनके सामने माइक हमने लगाया, ना हमने उनसे बात करने की कोई कोशिश की। हम सिर्फ दूर से तस्वीरें ले रहे थे, लेकिन पता नहीं क्यों पुलिस की जो टीम थी, जिसमें मध्य प्रदेश पुलिस के जवान भी थे, यूपी पुलिस, यूपी एसटीएफ के ऑफिसर्स थे, उन्हें किस बात से नाराज़गी हुई कि एक पेट्रोल पंप जहां पे वो रुके थे कुछ देर के लिए, वहां पर पहले उन्होंने हमारी टीम को ज़बरदस्ती कार के अंदर धकेला। वहां से हम रवाना हुए और उदन खेड़ी करके एक जगह पड़ती है पचोर से पहले, वहां पे जो टोल प्लाजा पड़ता है, उस टोल प्लाजा को पार करने के बाद एक ढाबा आता है, मां नर्मदा ढाबा। वहां पे जैसे ही एक बार फिर से पुलिस टीम ने हमें देखा कि हम तस्वीरें ले रहे हैं, पीछे से हम लगातार फॉलो भी कर रहे हैं, हम दूर से शूट करने की कोशिश कर रहे हैं कैमरे में तमाम उनके मूवमेंट को, उनके काफिले को, तो उन्होंने गाड़ी रोकी हमारी और वहाँ पे उन्होंने इस तरीके से एक तरीके से ड्राइवर जो है पहले उससे अंदर घुस करके बाहर निकाला, उसकी कॉलर पकड़ के, और वहीं से चाबी छीन करके उन्होंने फेंकी। फेंकी हुई चाबी को जब हमारे कैमरा पर्सन ने उठाने की कोशिश की तो हमारे जो कैमरा पर्सन है उनको धक्का दे करके मारा, उन्हें तीन से चार पंच भी लगे हैं। उसके बाद चाबी उनसे छीन करके टीम वहां से रवाना हो जाती है। फिर उसके बाद तकरीबन इकसठ किलोमीटर दूर, करीब साठ से इकसठ किलोमीटर दूर जो अगला टोल पड़ता है, वहां पर वो चाबी हमारे जो स्थानीय संवाददाता है राजगढ़ के पंकज, उन्हें वो देते हैं और पंकज वो चाबी लेकर के वापस हमारे पास उस ढाबे पे आते हैं। लेकिन इस दौरान जो टीम है पुलिस की, जो काफिला था, वो बेहद आगे निकल चुका होता है और जब तक चाबी हमारे पास वापस आती है कार की, तब तक वो शिवपुरी के करीब पहुंच जाते हैं।
ठीक है,
ऐसे में हमारा सफ़र जो था वो पचोर के पहले ही सिर्फ वहीं तक हो पाया जहां तक हम उनको चेस कर पाए। उसके बाद जब हमसे चाबी छीन ली गई तो हम आगे नहीं जा पाए। लेकिन सवाल अभी भी यह है कि आखिरकार जब हम दूर से तस्वीरें ले रहे थे, हमने उनको ड्यूटी करने से नहीं रोका, तो फिर आखिर किस बात से आपत्ति थी कि उन्होंने ये कदम उठाया और गाड़ी की चाबी निकाल करके वो चले गए वहां से।
हम्म। जी।